तो गाईस सब लोगों को जिस घड़ी का बेस अबरी से इन्तिजार था इविक्शन टास्क का फाइनली वो घड़ी आ चुकी है जिया गाईस यहाँ यहाँ पर बिग बॉस ने जो है पाचो कंटेस्टेंट को जो गिराइंड फिनाले में मौझूद थे सभी कंटेस्टेंट क वो अपने-अपने डाइस पर जाकर खड़े हो जाते है पहले तो अजो दोगन जो होते हैं वो सबसे पूछते है कि आप अपने हिसाब से बताइए कि किस सदस्टे को पाचो में से एविक्ट होना चाहिए जहाँ पर दोस्तों मनारा चोपड़ा जो है अंकिता का नाम लेत दिया जाता है और हर कंटेस्टेंट के डाइस पर उसके नाम की पूडिया होती है जिया दोस्तों सभी कंटेस्टेंट को एक कागस की तरह पूडिया दी जाती है और उनसे कहा जाता है कि सभी अपने अपने बर्नर के अंदर इस पूडिया को डालेंगे और जिसका बर्नर का रंग चेंज हो जाएंगा वो यहां से इविक्ट हो जाएंगा और पानी में पूडिया दालने के बाद भी जिसका भी कलर्ड चेंज नहीं होगा वो विनर की रेस में ऐसे ही बना रहेंगा जिसके बाद ये सुनते ही सभी कंटेस्टेंट जो है बारी-बारी पानी के अंदर बर्नर के अंदर वो पूडिया को डाल देते हैं पहले तो दोस्तों वो पूडिया धीरी धीरे सभी की पानी में डिजॉल्व होने लगती है फिर थोड़ी देर अरुन भाई के बर्नर का पानी का रंग जो है वो धीरी धीरे चेंज होने लगता है और वही सभी अरुन भाई इविक्ट हो जाते है जिहां गाईज यहां पर सभी घरवाले जो है मुनवर फारुकी अभिशेक कुमार अंकिता लोखंडे और मानारा चोपडा टॉप 4 में पहुच जाते हैं वही मुनवर फारुकी अंकिता लोखंडे को टॉप 4 के अंदर आनी की बदाई देते हैं मुबारक बात देते हैं और इसी के साथ मुनवर और अंकिता भी यहां पर सेफ हो जाते हैं और उधर मानारा और अभिशेक भी सेफ हो जाते हैं फिर दोस्तों वही अजयो द्योगन जो है अरुन माश इटी से कहते हैं कि आप बिग बॉस के टॉप फाइप से इविक्ट होते हैं फिर वो उन्हें अपने साथ सलमान कान के पास स्टेज पर ले जाने लगते हैं वही जाने से पहले अरुन भाई अभिशेक के गलेल मिलते है और यहां इनको जो कुछ भी हुआ उसके लिए सोरी बोलते है फिर वो मुनवर फादुकी के भी गले लगते हैं और इसके बाद वो मानारा और अंकीता को मिलते हुए अजयो द्योगन और थिरी इडियेट के फरान के साथ माह से निकल जाते हैं और इस तरह जो है अरुन भ